नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम दीपक सिंह है। मैं Hemlata Pandey vlog YouTube channel के माध्यम से आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर प्रस्तुत हुआ हूँ। जी हाँ दोस्तों, जानकारी आपको जो है वो इस प्रकार है कि अगर आप उत्तर प्रदेश से बीएड करना चाहते हैं तो बीएड में एडमिशन लेना चाहते हैं तो उसके लिए मैं बता देना चाहता हूँ कि वो हर साल जो है बीएड में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो हर साल कोई ना कोई यूनिवर्सिटी उसका एग्ज़ाम कंडक्ट कराती है। तो इस बार जो एग्ज़ाम कंडक्ट कराने का भार जो सौंपा गया है वो बुंदेलखंड विश्वविद्यालय को सौंपा गया है। इसका ये बिल्कुल मतलब नहीं है कि आपको जो है एडमिशन बुंदेलखंड विश्वविद्यालय में ही लेना पड़ेगा। जी नहीं दोस्तों, आपको जो है एडमिशन आपके रैंक के अनुसार, आपके जो जो भी आपका नज़दीकी जो भी विद्यालय, विश्वविद्यालय जो भी होगा उसी में आपको एडमिशन लेना पड़ेगा। जो भी उत्तर प्रदेश में जो भी आपके महाविद्यालय विद्यालय जो आपके नज़दीक में हैं उन्हीं में ही आपको एडमिशन मिलेगा। आपकी रैंक और आपकी काउंसलिंग जैसे जैसे आप जो है कॉलेज चूज़ करेंगे उसी के अनुसार आपको एडमिशन मिलेगा। बिल्कुल भी इस बात को ना समझें कि जो है आपको बुंदेलखंड में ही जाके एडमिशन लेना पड़ेगा। आगे आप मेरी वीडियो को सुनते रहिए और महत्वपूर्ण जानकारी को समझने की प्रयास कीजिए। एक तरीके से ये रिमाइंडर समझिए। एक्चुअली ये जानकारी जो है बहुत पहले भी कई बार कई यूट्यूब चैनल के माध्यम से साझा कर दी गई है, लेकिन फिर भी मैं एक बार दोबारा एज अ रिमाइंडर रिमाइंडर के तौर पर आपको याद दिलाने के तौर पर जो है दोबारा से आपके सामने प्रस्तुत हुआ हूँ। तो दोस्तों जानकारी है उत्तर प्रदेश बीएड द्वितीय वर्ष पाठ्यक्रम संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2023 के बारे में, यानी कि जो स्टूडेंट्स बीएड करना चाहते हैं। और बता देना चाहता हूँ कि जो स्टूडेंट बीएड करना चाहते हैं, जो ऑनलाइन लास्ट डेट जो है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की, वो पंद्रह पाँच दो हज़ार तेईस है बिना लेट फ़ी के। और अगर आप लेट फ़ी के साथ सबमिट करना चाहते हैं तो जो लास्ट डेट है वो बीस पाँच दो हज़ार तेईस है। और उसके साथ साथ एडमिट कार्ड डाउनलोड किए जाने की तिथि जो है वो है आठ छः दो हज़ार तेईस। प्रवेश परीक्षा की संभावित तिथि जो है और आपका जो एग्ज़ाम होगा UP B.ED का वो पंद्रह छः दो हज़ार तेईस को सोमवार को होगा। और प्रवेश परीक्षा का जो बीएड का आप जो एग्ज़ाम देंगे उसका जो रिज़ल्ट है वो जो है बाद में बता दिया जाएगा आपको, वेबसाइट पे इसकी जानकारी दी जाएगी कि कब वो रिज़ल्ट डिक्लेयर करेंगे। और जैसे कि बता देना चाहता हूँ कि जर्नल और ओबीसी के लिए जो फ़ीस रखी गई है रजिस्ट्रेशन की वो चौदह सौ रुपये है, एससी एसटी कैंडिडेट्स के लिए सात सौ रुपये है। और अदर स्टेट्स के जो स्टूडेंट्स हैं जो अप्लाई करना चाहते हैं अदर स्टेट्स के स्टूडेंट, उनके लिए जो फ़ीस है वो चौदह सौ रुपये है। तो दोस्तों और इसी के साथ साथ मैं बताना चाहता हूँ कि अगर लेट फ़ी के साथ जमा करेंगे तो आपको दो हज़ार रुपये जर्नल और ओबीसी के लिए, और अगर आप एससी एसटी कैंडिडेट हैं और आप लेट फ़ी के साथ जमा करना चाहते हैं तो हज़ार रुपये हैं। अब बात करते हैं ज़रा, ये जानकारी देना बहुत ज़रूरी है कि वो स्टूडेंट्स बहुत से ऐसे जो सवाल करते हैं कि कौन एलिजिबल होगा इस एग्ज़ाम में, कौन बैठ सकते हैं कौन नहीं बैठ सकते। दोबारा बता रहा हूँ कि एग्ज़ाम जो है वो बीएड कराने के लिए है कि जो स्टूडेंट्स बीएड करना चाहते हैं उनके लिए है। और मैं बता देना चाहता हूँ कि कौन स्टूडेंट्स हैं जो बीएड कर सकते हैं और क्या क्या उनके लिए एलिजिबिलिटी होनी चाहिए। तो देखिए, ऐसे अभ्यर्थी जो वर्ष 2022 तक ग्रेजुएट कर चुके हों, हिंदी में कहेंगे स्नातक कर चुके हों, या उसके साथ साथ उन्होंने पोस्ट ग्रेजुएशन किया हो या परास्नातक किया हो 2022 तक कर लिया हो 22 में अपनी कंप्लीट की हो, या ऐसे अभ्यर्थी अथवा ऐसे अभ्यर्थी जो वर्ष 2023 में परास्नातक परीक्षा के अंतिम वर्ष में सम्मिलित हो रहे हैं, वो सभी ऐसे अभ्यर्थी हैं 2022 वाले भी और जो 2023, यानी कि कहने का मतलब ये है जो 2023 वाले मैं बार बार जोर देकर कहना चाहूँगा कि जो लास्ट ईयर में हैं या जिनका लास्ट सेमेस्टर चल रहा है या जिन्होंने एग्ज़ाम दे दिए हैं, ऐसे अभ्यर्थी भी UP B.ED में अप्लाई कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। और देखिए, आपको एडमिशन लेना है या नहीं लेना है दोस्तों, ये बहुत बाद की बात हो जाती है। इससे पहले सबसे अच्छा ये है कि एटलीस्ट आप रजिस्ट्रेशन करा लें, लास्ट डेट निकल जाने से पहले आप रजिस्ट्रेशन करा लें, ताकि बाद में आपको पछताना ना पड़े कि अरे हमने एडमिशन ले लिया होता या हमने रजिस्ट्रेशन करा लिया होता। इसलिए बहुत अच्छा मौका है टीचिंग में करियर बनाने के लिए। और डिग्रियाँ वैसे तो काम आती हैं, अगर आप उसे ढंग से करेंगे तो काम भी बहुत आती है। तो और उसके साथ साथ मैं आगे ये भी बताना चाहता चाहता हूँ कि जो भी जानकारी हमारे पास आएगी इससे रिलेटेड, वो फर्स्ट हैंड, फर्स्ट यानी कि बहुत सबसे पहले आपको जो है प्रोवाइड कराई जाएगी। और इसके साथ साथ मैं एक और जानकारी आपके साथ साझा कर रहा हूँ, वो इस तरीके से है कि जो UP B.ED में कई बार जो है स्टूडेंट्स होते हैं उनको ये दिक्कतें आती हैं कि कौन से कॉलेज चूज़ करें, कौन से नहीं कॉलेज चूज़ करें। तो इस तरीके की जो जानकारी है, पहले आप रजिस्ट्रेशन कराइए और जो है उसके एग्ज़ाम में बैठिए, एग्ज़ाम क्वालिफाई करिए, उसके बाद जो है फिर बाकी जो भी जानकारी है आपको इसी चैनल के माध्यम से साझा कराई जाएगी। हमारी जो मुहिम है आपको ज़्यादा से ज़्यादा अवेयर करने की है, जागरूकता फैलाने की है, शिक्षा के क्षेत्र में क्रांति लाने की है, ताकि हर बच्चा जो है, हर बच्चा जो है वो जागरूक हो जाए, वो उसे पता चल जाए कि कौन से इंस्टीट्यूशन है, कहाँ उसको बेस्ट अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, कहाँ बेस्ट एडमिशन मिल सकते हैं। ये जानकारी और ये प्रयास है हमारा आपके साथ साझा करने का। जानकारी शेयर करने के लिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए उन सभी का धन्यवाद। प्लीज़ मेरे चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।